Hellow dosto, kese Hai ap sbhi. तो आज हम बना रहे हैं Ice-cream. सामग्री में हमें चाहिए दूध, चीनी, काजू, बादाम, पिस्ता और फ्लेवर के लिए Ice-cream में डाला जा रहा है रबड़ी का पाउडर। तो हम बनाने जा रहे हैं rabdhi vale Ice-cream. तो ले लीजिए जल्दी से एक कढ़ाई, कढ़ाई में डाल दीजिए दूध। दूध को अच्छी तरह से उबाल लीजिए। दूध के उबल जाने पर इसमें रबड़ी पाउडर का पेस्ट अच्छी तरह से मिला लीजिए। अब आप इसे धीरे-धीरे हिलाते रहें ताकि एक गाढ़ा सा पेस्ट तैयार हो जाए। गाढ़ा सा पेस्ट तैयार होने के पश्चात आप डाल दीजिए इसमें चीनी, उसे भी अच्छी तरह से मिला लीजिए। सभी चीज़ों के अच्छी तरह से मिल जाने पर आप इसे साइड में रख दीजिए ठंडा होने के लिए। दूध के ठंडा होते ही इसे जार में डाल लीजिए और अच्छी तरह से ग्राइंड कर दीजिए ताकि एक गाढ़ी सी रबड़ी बन जाए। जब रबड़ी का पेस्ट गाढ़ा हो जाए तो आप इसे उस बर्तन में निकाल लीजिए जिस बर्तन में आप बनाने वाले हैं Ice-cream. हमने यहाँ Ice-cream बनाने के लिए दो बर्तनों का प्रयोग किया है। बर्तन में निकालने के पश्चात आप इसमें काजू, बादाम, पिस्ता अपनी इच्छा अनुसार डाल सकते हैं। इससे Ice-cream देखने में भी अच्छी लगेगी और इसका स्वाद भी चार गुना बढ़ जाएगा। बस अब देरी किस बात की है, अब इसे फटाफट से फ्रीज़र में डाल दीजिए जमने के लिए। तो लीजिए, तैयार है आपकी Ice-cream. मिल गया आपको आपकी मेहनत का फल। देखिए कितनी बढ़िया जमी है Ice-cream. ये Ice-cream बनाने की फरमाइश थी मेरे पड़ोस में छोटे-छोटे बच्चों की। फिर मैंने भी देरी नहीं की, इकतीस मार्च भी आ ही गया था, उनका रिजल्ट भी आ गया था और बढ़िया बढ़िया नंबर लेके आए हैं सब। तो मैंने भी उन्हें खुश करने के लिए बनाई दी Ice-cream. Ice-cream सर्व करने में कर रहे हैं मेरे पतिदेव मेरी हेल्प और मैं बना रही हूँ वीडियो। सभी बच्चों के साथ साथ मेरी बेटी को भी ये Ice-cream बहुत अच्छी लगी है। सभी ने इसे लाइक कर दिया है, तो आप भी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।